आज तीन और बढ़ गए हैं आज 49 केसिज हैं पोरोना के जिसमें 49 में से 29 केसिज वो हैं जो बाहर से आए हुए यात्री जिनको कॉरेंटाइन रखा गया था वो समय समय पे उनकी टेस्टिंग हो रही है तो वो उन में से जो केसिज निकले हैं और 10 केस ऐसे हैं जो उनकी वज़े से आगे लोग संक्रमित हुए हैं वहाँ पे लोग लोकल लेवल पे जो ट्रांसमेशन हुआ है लोकल लोगों में फैला है लेकिन एक प्रशन उठता है कि अभी स्थिती नियंतर्ण में हैं एक दिन में तीन चार केस बढ़ते हैं मोटे तोर पे कुछ एक दिन बीच में ऐसे भी आए जब एक भी केस नहीं बढ़ा लेकिन जो दूसरे देशों की स्थिती है यहां तक कि अमरीका में भी बहुत बुरा हाल है इस टाइम इंग्लेंड में भी यूके में भी बहुत बुरा हाल है इस टाइम अगर स्थिती बहुत ज तीम बनाई थी, पांच डॉक्टर्स की टीम, डॉक्टर सरीन जो की ILBS के हेड हैं, उनके ध्यक्षता में, उन डॉक्टर्स की टीम ने बहुत शांदार काम किया है, उन्होंने कल अपनी रिपोर्ट दी है, सारी तैयारियों का प्लान बना के, कि आने वाले समय में अगर कोरोन के केस बहुत जादा बढ़ गए, दिल्ली के अंदर, तो हमें क्या क्या तैयारियां करनी है, इसको उन्होंने तीन स्टेजिजेज में बाउंटा आ है, एक है, कि अगर डेली सौ तक केस करोन के आते हैं, हर रोज सौ नए केस, अगर सौ से कम, सौ नए केस करोना के आते हैं, तो हमें क्या तयारियां करनी है दूसरी स्टेज अगर 500 तक केस बढ़ जाते है रोज 500 रोज केस आना शुरू हो जाते है तो हमें क्या तयारियां करनी है और तीसरा की अगर 1000 केस रोज आना चालू हो जाते है कोरोना के positive रोज 1000 patient कोरोना के आना चलू हो जाते हैं तो हमें क्या तेयारियां करनी हैं अभी 100 तक case अगर कोरोना के daily आते हैं जैसे अभी मैंने बताया कि किसी दिन 3 आ रहे हैं किसी दिन 4 आ रहे हैं अगर ये बढ़के 100 per day भी हो जाते हैं तो आज हमारे पास जो व्यवस्था है आज हम जिस थिती में हैं वो काफी है इसको हमने 4-5 चीजों में देखा है कि हमारे पास isolation beds की कितनी जुरूरत पड़ेगी अगर 100 केस होते हैं तो isolation beds की कितनी जुरूरत पड़ेगी 500 होते हैं तो isolation beds की कितनी जुरूरत पड़ेगी कि दूसरा वेंटीलेटर% कि जुरूँ पड़ेगी फांस लॲे ብ होते Caleb स्वल Direkt. रए जातरny पड़ेगी हैं कितने आईसिई भैजकी जरूँ कितने अईसिद भैजच की जूरूँ पड़ेगी कितनी टैस्टिंग रॉत याजक्थ करने पड़呢 हैं अगर सौ बेड़ सौ पेशएंट डेली आ रहे हैं तो मोटे-मोटे तोर पे हमें उन दिनों में कितने टेस्ट करने पड़ेंगे दूसरों के सस्पेक्ट के फेलेवालों के कॉन्टैक्ट्स की कितने तेस्ट की करेंगे वो डॉक्टर्ज नर्सिज कैसे आएंगे कहां रहेंगे इस सब की बहुत डीटेल्ड प्लैनिंग इन सब ने इस मेडे डॉक्टर्ज की टीम ने की है तो सौ केस तक जैसा मैंने बताया कि अभी फिलहाल हमारी तैयारी है सौ से जैसी बढ़ते हैं तो इन्होंने प्ल एंबॉलेंसे यहां यहां से आएंगी यह यह वंटिलेटर जाहां यहां से आएंगी तो सौ से बढ़ते ही फिर हम वो सारी चीज़ें इंपर हमें प्लिमेंट करनाँ चालो करेंगे कर रहे तो उनकी ब्लैनिंग के हसाफ से हजार पेशत्थपर डे अगर बढ़ जाते हैं दिल्ली के अंदर हजार पेशत्पर दे तो उसकी सारी अभी हम करके चल रहे हैं उस स्टेज की भी हम तैयार करके चल रहे हैं भगवान करे, ऐसी स्थिति ना आये, मुझे उमीद है ऐसी स्थिति नहीं आनी चाहिए, आज जो हम चार पेशेंट, पांच पेशेंट भी हो रहा है, मैं उमीद करता हूँ कि आने वाले समय में ये भी कम होना चाहिए, बढ़ना नी चाहिए, उसी स्थिति ये लॉकडाउन जो किया है, उसको कम करने के लिए किया है, बढ़ने के लिए नी किया, मैं उमीद करता हूँ कि ये कम ही होगा, बढ़ेगा नी, लेकिन अगर बढ़ता है, तो हमें तयार तो रहना चाहिए ना, तो उसकी हम लोगों ने पूरी तयारी किया है, दूसरा है, जो बहुत हप्ता जलना बंदो गया ऐसे लोगों को सरकार खाना बनाब करें खिला रहे हैं तो अभी तक हम लोग डेली 20,000 लोगों को अपने रेनबसेरों में खाना करें खिला रहे थे हमारे 24 रेनबसेरे चल रहे तक लेकिन हमने देखा वटकम पड़ते जा रहे डेली संखिया बहुत बढ़ती जा रोई है 224 रेंबसेरे भी कम पड़ रहे थे और कई जगे से खबर आ रही थी कि यहां भी लोग भुखे हैं हैं यहां भी लोग जाने की कोशिश कर रहे हैं मैं वीडियो भी देख रहा था सोश्जल मेडिया के उपर जो लोग बता रहे थे कि जी हम भूक हैं यहाँ पे खाना नहीं है तो इसको हमने बहुत बड़े स्थर के उपर आज से हम बढ़ा रहे हैं हमने 325 स्कूलों के अंदर आज से लंच और डिनर देने का इंतिजाम किया है 325 हर स्कूल में कम से कम 500-500 लोगों के खाने का इंतिजाम दोनों टाइम 500-500 लोगों के खाने का इंतिजाम किया है जो existing rain बसेरे थे उन रेन बसेरों के अंदर भी हमने खाना बढ़ाया है तो आज से अब कल तक हम 20,000 लोगों को डेली खाना खिला रहे थे आज से ये संख्या बढ़के लगबक 2,070,00ди से बढ़ा रहे हैं दो लाख लोगों को डेली हम खाना खिलाया करेंगे और ये संख्या कल से बढ़के डबल हो जाएगी कल से हम चार लाख लोगों को डेली हम खाना खिलाया करेंगे और इसको भी हम जगे जगे पूरी दिल्ली के अंदर इन सेंटर्स को डिस्टिब्यूट कर रहे हैं ताकि लोगों को ज़ादा दूर चलके ना आना पड़े मैंने अपने सभी MLA's को बोला है कि सभी MLA's के जिम्मेदारी है कि अपने अपने विधानसबा क्षित्रों के अंदर वो समाज के साथ मिलके एंशूर करें सरकार तो अपनी विवस्था करी रही है समाज को जैसे मैंने बार-बार कहा समाज को भी सामने आना पड़ेगा समाज के साथ मिलके कोशिश करें कि कोई भूखा ना सोने पाए जहां-जहां और विवस्था करने की जुरूरत है खाने के विवस्था करें लेकिन एक चीज़ ध्यान रखनी है सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करनी है कहीं ऐसा ना हो कि हम खाना तो खिला दे और कोरोना वहीं से फैलना चालो हो जाए यह लॉकडाउन सारा बिकार हो जाएगा अगर हमने यह सेंटर्स के ऊपर सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन नहीं की और यहां पर अगर कोरोना फैलना चालो गया तो हर हालत में सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करके, मैं अभी देख रहा था जो जो हमारे रहन बसे रहे हैं, वहाँ पे मीडिया के लोग भी गई थे, वहाँ बहुत अच्छा इंतजाम चल रहा है, वहाँ पे सोशल दूर दूर बिठा बिठा के लोगों को खाना खिलाया ज मास्क वास्क पहन के सब अच्छे से कर रहे हैं, कई सारी समाजिक और धार्मिक संस्थाएं साथ आई हैं, इसकौन वाले बहुत मदद कर रहे हैं, राधा स्वामी वाले बहुत मदद कर रहे हैं, गुर्दवारे वाले बहुत मदद कर रहे हैं, वो सरकार की भी मदद कर रह कर रहे हैं और भी मैं किसी का अगर नाम लेना भूल गया हूं तो मुझे माफ कर दिजेगा बहुत सारे और लोग बहुत मदद कर रहे हैं उन सब लोगों का मैं तहे दिल से जनता की और से शुक्रिया अदा करना चाहता हूं इन दिनों में पिछले दो-तिन दिन में मैं देख रहा हूं जहारखंड के मुख्यमंत्री श्री हेमन सुरेन जी के भी सोशल मीडिया पर मेसेज आ रहे थे उधर ममता दिदी भी कह रही थी वो कह रहे थे जहारखंड के जितने लोग दिल्ली में रह रहे हैं उनका ख्याल थी किनल हिससे मैं ने बताया कि BACK आ रहे थी जैसे मैंने बताया कि खाने पीने की दिक्क्ते आ रहे थी अब इसको हम बहुत बड़े स्तर के उपर बढ़ा रहे हैं, किसी को भी खाने की दिक्कत नहीं होने देंगे, और सबी राज्जयों के दिल्ली देश की राजधानी है, और दिल्ली देश का दिल है, और पूरे देश से लोग आ के यहां पे रहते हैं, मैं देश के सभी अन्य राज्यों को, उनके मुख्यमंत्रियों को, उनके लोगों को या आश्वासन देना चाहता हूं कि दिल्ली में जो भी रह रहा है, उसको हम किसी कोशिश करेंगे कि उनको कम से कम तकलीफ हो, मैं ये तो नहीं कहूंगा कि किसी को भी तकलीफ नहीं होगी, ये समय बहुत क आप से जोड़ी हर खबर जानने के लिए सबस्काइब करें दशोद्र और बेल आइकन दबाना ना भूलें